हेलो एस्पायरेंट्स, आज हम बहुत ही इम्पॉर्टेंट मुद्दे पर बात करने जा रहे हैं, जो कि है mppsc के लिए बचे हुए जो पचपन दिन हैं, इनमें किस तरह से हम अपनी तैयारी जारी रखें कि बेस्ट से बेस्ट परफॉर्म कर पाएँ और ज़्यादा से ज़्यादा हमारा सिलेबस कवर हो सके और उसमें हम इस तरह की स्ट्रेटजी अपनाएँ कि हमारा ज़्यादा से ज़्यादा इम्पोर्टेंट टॉपिक भी कवर हो। तो यहाँ पर हम मेनली जो फोकस करेंगे वो बाकी बचे हुए पचास से पचपन दिनों का हमारा time_table शेड्यूल क्या होना चाहिए, इसके अकॉर्डिंग हम देखेंगे। इसके अलावा हम इस टॉपिक में भी बात करेंगे कि दिए गए सब्जेक्ट्स में से कौन सा प्रायोरिटी पे रखा जाए और किसको हम सेकेंडरी पे रख सकते हैं। स्टार्ट करते हैं हम अपने टॉपिक को। इस टॉपिक में हम सबसे पहले time_table को देखेंगे जो कि ऑफलाइन क्लास का शेड्यूल है और इस क्लासेस में हम किस तरह से चीज़ों को कवर करेंगे। पचास दिन इसलिए कि बाकी जो पचपन दिन हम गिन रहे हैं लास्ट के हफ्ते में आप बाकी चीज़ों को और ज़्यादा सुपर रिवाइज़ कर सको, जो छोटा हो उसे ज़्यादा से ज़्यादा रिवाइज़ कर सकें, इसलिए हमने यहाँ पे पचास दिन के शेड्यूल को कवर किया हुआ है। याद रखना है कि ये जो हमारा रिवीजन रहेगा इसमें सभी चीज़ें कॉन्सेप्चुअली और ट्रिक के थ्रू हम ज़्यादा से ज़्यादा मेमोराइज और उसको ट्रिक के थ्रू और एमसीक्यू के थ्रू और ज़्यादा उसको रिवाइज करेंगे। सबसे पहले बात करते हैं हम यहाँ पे सत्ताईस से लेकर के एक तारीख तक हम यहाँ पर क्लास शेड्यूल में पॉलिटी पढ़ेंगे जिसमें कि एमपी भी इंक्लूड रहेगा। इसी तरह से नेक्स्ट वीक में हम जियोग्राफी जिसमें एमपी इंक्लूड रहेगा। देन हिस्ट्री और साइंस, हिस्ट्री और साइंस हम दो हफ्ते तक दोनों के कॉम्बिनेशन में, ऐसा आप कोई भी एक्सपेरिमेंट कर सकते हैं जिसमें आपका जो स्ट्रॉन्ग सब्जेक्ट हो और जो वीक सब्जेक्ट हो उन दोनों का कॉम्बिनेशन बना लें तो आपको वो चीज़ें काफ़ी हेल्पफुल होंगी। हिस्ट्री बहुत ही लंबा और बहुत बड़ा सिलेबस है, इस वजह से यहाँ हिस्ट्री के साथ हमने साइंस को कंबाइन किया हुआ है। नेक्स्ट मध्य प्रदेश एक अच्छा खासा वेटेज रखता है, तो मध्य प्रदेश की जो ज्योग्राफी, पॉलिटी और इकोनॉमिक्स है, इन सभी चीज़ों को बहुत डिटेल में बहुत अच्छे से देखना है। जब हम पॉलिटी और ज्योग्राफी इंडियन और वर्ल्ड लेवल की यहाँ पर देख रहे होते हैं, सॉरी पॉलिटी वर्ल्ड लेवल की नहीं, पॉलिटी इंडिया और मध्य प्रदेश की, ज्योग्राफी वर्ल्ड इंडिया और मध्य प्रदेश की, तो हमारा ये मध्य प्रदेश का टॉपिक ऑलरेडी आधे से ज़्यादा कवर हो जाता है, लेकिन मध्य प्रदेश स्पेसिफिक यदि हम तैयारी करें तो हमें ज़्यादा वेटेज हमारे क्वेश्चन पेपर में देखने को मिलता है और हम ज़्यादा अच्छा परफॉर्म कर सकते हैं। नेक्स्ट हम IT के साथ इकोनॉमिक्स को देख सकते हैं। IT यानी जो नया सिलेबस आपका साइबर और रोबोटिक्स जुड़ा हुआ है। उसके बाद हमारे पास दो हफ्ते बचेंगे लगभग। इन दो हफ्तों में हम क्या कर सकते हैं, जो बाकी आ, हमारा टॉपिक बच गया है सेकेंडरी बेसिस पे, उन चीज़ों को हम कवर कर सकते हैं। ओके, फिर तेरह तारीख के बाद आप चीज़ों को रिवाइज़ कीजिए, बचे हुए टॉपिक को मेमोराइज़ कीजिए और करंट अफेयर पे उस समय पे ज़्यादा फोकस कीजिए।
सबसे इम्पॉर्टेंट बात यहाँ ये देखनी है हमें कि हमारी क्लास शेड्यूल में हम डेली ही एक टॉपिक जो हमारा आयोग नया सिलेबस में जुड़ा हुआ है कमीशन, उसको एक एक कमीशन को डेली करते हुए जाएंगे। साथ ही जब हम पूरे दिन में किसी सब्जेक्ट को पढ़ने के बाद हमें लगता है कुछ अलग पढ़ सकते हैं, हमें बोरियत होने लगती है या फिर हमारे पास समय बच जाता है, हमारा वो टॉपिक ईजीली जल्दी कंप्लीट हो जाता है, तो हम उसमें करंट अफेयर मिसलेनियस के टॉपिक डेली वन वन आवर देखेंगे, जो कि हमारा लास्ट के टाइम पे जो लास्ट वीक रहेगा उसमें हम इस टाइम ड्यूरेशन को बढ़ा देंगे और इस तरह से हमारा ये टॉपिक भी कवर हो जाएगा। अब हम बात करते हैं यहाँ पे सिलेबस की। सिलेबस आप सभी ने देखा हुआ है। जैसे कि पहला टॉपिक हमारा जो हिस्ट्री कल्चर लिटरेचर है, इसमें मध्य प्रदेश का वेटेज बहुत ज़्यादा रहता है क्योंकि मध्य प्रदेश एक ट्राइबल स्टेट है और यहाँ का कल्चर भी काफ़ी ज़्यादा एनरिच है। तो कल्चर में हमें फोक जो हमारा कला संस्कृति है, ट्राइबल कल्चर है, ट्राइब्स हैं, उनको ज़्यादा से ज़्यादा ध्यान रखना है। डायनेस्टीज अच्छे से पढ़ लेनी है, मध्य प्रदेश मूवमेंट देख लेना है, टूरिस्ट प्लेसेस देख लेना है, ट्राइबल पर्सनैलिटीज, ये सभी चीज़ें देखनी है। नेक्स्ट है हमारा history of India. History of India में हमारा क्या चीज़ें आ जाएगा, जो भी रिवोल्ट है हमारे हुए हैं, ओके, जो हमारा एंशिएंट, मिडिवल और मॉडर्न हिस्ट्री है, इसमें से कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं जिनको हम किसी डिटेल में वीडियोस में से डिस्कस करेंगे, कौन से टॉपिक पढ़ने कौन से नहीं, उनको हम देखेंगे। हमारे जियोग्राफी मध्य प्रदेश का है जो बहुत ज़्यादा वेटेज और रोल प्ले करता है, इसको अच्छे से आपको कवर कर लेना है। जियोग्राफी वर्ल्ड और इंडिया के बेसिस की बात की जाए तो यहाँ पर खासकर पॉपुलेशन या डेमोग्राफी जो हमारा होता है, नेचुरल रिसोर्सेज जो होते हैं, फॉरेस्ट वगैरह, वाइल्ड लाइफ यानी कि नेशनल पार्क, इन सभी से अच्छे खासे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। जब हम कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ मध्य प्रदेश की बात करते हैं तो यहाँ पे बहुत ही ट्रिकी क्वेश्चंस आते हैं और इनको अच्छे से अच्छे पढ़ने वाले भी यहाँ पर थोड़ी सी कंफ्यूज होते हैं, क्योंकि यहाँ गवर्नर से लेकर के मिनिस्टर, हमारा जो जुडिशरी सिस्टम है, इन सभी के जितने मुख्य सीजीआई, गवर्नर या मिनिस्टर्स हुए हैं, उनके सीक्वेंस को भी याद रखना, उनके बारे में थोड़े डिटेल में पढ़ना ज़रूरी हो गया है। ऐसे क्वेश्चंस बीते सालों में देखे जा रहे हैं। मध्य प्रदेश का सेंसस बहुत अच्छे से कवर करके जाइएगा, ट्राइबल जितनी भी इंफॉर्मेशन है मध्य प्रदेश की उन्हें अच्छे से देखिएगा और वेलफेयर स्कीम खासकर बहुत अच्छे से पढ़िएगा, एक क्वेश्चन पक्का होता है। नेक्स्ट है हमारा कॉन्स्टिट्यूशन, गवर्नमेंट और इकोनॉमी ऑफ इंडिया। इसमें हमारी फंडामेंटल राइट, डीपीएसपी के जितने भी आर्टिकल्स हैं सबको सरसरी निगाह से देख लीजिए। कॉन्स्टिट्यूशनल असेंबली से लगातार क्वेश्चन बनते जा रहे हैं। इसके अलावा हमारी इकोनॉमी जो रहती है, इकोनॉमी में आपका नई जो भी योजनाएं हैं और जितना भी यहाँ पर इंस्टीट्यूशंस है, ऑर्गेनाइजेशन है, खासकर मध्य प्रदेश में जो आपके इंडस्ट्रीज वगैरह कब इस्टेब्लिश हुई हैं, कौन सी इंस्टीट्यूशंस उससे रिलेटेड बने हैं, ये क्वेश्चंस बनते हैं। साइंस एंड टेक कभी-कभी बहुत ही ज़्यादा वेटेज रोल प्ले कर जाता है, इसलिए साइंस एंड टेक जो करंट अफेयर्स में रहे हैं, जिनमें डीआरडीओ और इसरो के जो भी इंपॉर्टेंट अचीवमेंट्स हैं उन्हें देखिए।
एनवायरनमेंट और बायोडाइवर्सिटी हमेशा ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता रहा है, बहुत ईजी भी होता है, आप आसानी से पढ़ सकते हैं। फूड प्रोसेसिंग नया चैप्टर जुड़ा हुआ है जिसको अच्छे से देख लीजिए। नेचुरल डिजास्टर्स, नेचुरल डिजास्टर जो है मैनेजमेंट, इसके क्वेश्चंस भी देखिए। नेक्स्ट है हमारा करंट अफेयर। ये मैंने पहली बात की है कि इसको हमको छः से आठ महीने का जो करंट अफेयर है, खासकर मध्य प्रदेश का करंट अफेयर पे फोकस करते हुए आपको जो इम्पोर्टेंट पर्सनैलिटीज़ हैं, यानी कि कहाँ का प्रधानमंत्री अभी नया नियुक्त हुआ है, कौन राष्ट्रपति भारत के दौरे पर आए हैं, कौन-कौन से प्लेसेस हाल ही में बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट चर्चित जगह रही हैं, कौन-कौन से इवेंट्स हुए हैं, जैसे जी ट्वेंटी हो गया है हाल ही में, शूटिंग प्रतियोगिता हुई है वर्ल्ड लेवल शूटिंग हमारे मध्य प्रदेश भोपाल में, स्पोर्ट्स इंस्टीट्यूट शुरू से लेकर के अभी तक के जितने हैं उन सभी को देखिए, और कंपटीशन अवार्ड पर्सनैलिटीज़ ये सभी जो होते हैं, खासकर अवार्ड्स, ठीक है, वर्ल्ड लेवल पे अभी चाहे ऑस्कर की ही बात की जाए, इस तरह के सभी क्वेश्चंस यहाँ बनते हैं। देन आता है आपका IT. IT में आपको artificial intelligence, robotics, e governance के अलावा जो आपकी जैसे कि सर्च इंजन कुछ नए हो गए हैं ना, और जो भी चीज़ें करंट की होती हैं जिनको हम खासकर किताबों से इतना एनालाइज नहीं कर पाते, लेकिन हाँ डेली न्यूज़पेपर पढ़ रहे हैं या गूगल में हम सर्च कर रहे हैं तो कुछ कीवर्ड्स होते हैं, ओके, जो कि अक्सर एक अलग तरह का क्वेश्चन बन करके आता है। इसके अलावा आपका जो ट्रेडिशनल कंप्यूटर का ज्ञान है वो यहाँ पर इम्पोर्टेंट रोल प्ले कर जाएगा, यानी कि जो ट्रेडिशनल कंप्यूटर सिंपली अपन बेसिक कंप्यूटर होता है उसको खासकर हमें मेमोराइज़ करना है। उसमें दो ऑप्शंस ऐसे होते हैं ट्रिकी टाइप के, जिसमें एक के फुल फॉर्म और दूसरे के फुल फॉर्म में थोड़ा बहुत कंफ्यूजन हो जाता है, तो खासकर उनको अच्छे से आप पढ़ लीजिए। फिर आपका है नेशनल जो कॉन्स्टिट्यूशनल और स्टेचुरी बॉडीज़ हैं, ये आयोग के नाम से नया सिलेबस में ऐड हुआ है। इसको हम अपने क्लास शेड्यूल के अकॉर्डिंग रोज़ एक एक आयोग पढ़ते हुए चलेंगे काफ़ी डिटेल में, ताकि एक भी क्वेश्चन हमसे मिस ना हो। डेली एक आयोग करेंगे तो भी हमारा सिलेबस कंप्लीट हो जाएगा। ओके, तो ये था हमारा सिलेबस जो mppsc की वेबसाइट पे भी दिया हुआ है। फिर से याद दिला दूँ, ये 450 प्लस पोस्ट जो हैं।